अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं मोहम्मद तलहा, आप लोग देख रहे हैं Talha's Physics Academy. आज बात करेंगे compound microscope के बारे में कि compound microscope क्या है, उसे क्यों इस्तेमाल किया जाता है, क्या कंस्ट्रक्शन है, क्या वर्किंग है। तो ओवरऑल जो भी डिस्कशन है हमारे कोर्स में अबाउट compound microscope, उसके बारे में बात करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं विद इंट्रोडक्शन। सो ये एक ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है which is used to see very small objects. बहुत ही छोटे ऑब्जेक्ट्स देखने के लिए इसको इस्तेमाल किया जाता है, which can not be seen with our naked eye, जो कि हम अपनी आँख से, सिर्फ आँख से नहीं देख सकते। और यहाँ पर देखो जो वर्ड आ रहा है, सबसे पहली बात कंपाउंड। कुछ वर्ड ही आपको डिफाइन करके बता देते हैं कि वो चीज़ क्या है। तो कंपाउंड कहीं पर भी आ रहा होता है तो उसका मतलब होता है मोर देन वन, ठीक है ना, एक से ज़्यादा, तो कंपाउंड हो जाएगा मोर देन वन, ठीक है। और दूसरी जो चीज़ यहाँ पर इस्तेमाल हो रही है वो है microscope, ठीक है। Microscope दो चीज़ों से मिलकर बन रहा है, एक वर्ड आ रहा है माइक्रो जिसका मतलब होता है स्मॉल, और स्कोप आ गया टू व्यू, यानी कि एक ऐसा ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है जो कि छोटी चीज़ों को देखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और उसमें मोर देन वन लेंस मौजूद है, एक से ज़्यादा लेंस मौजूद है, तो उसका नाम हो गया compound microscope. So it is an optical instrument which is used to see very small objects which can not be seen with our naked eye, जिसको सिर्फ हम अपनी आंख से नहीं देख सकते, खुली आंख से। फॉर एग्जाम्पल इसके अंदर हो सकता है माइक्रो ऑर्गेनिजम्स जैसे कि बैक्टीरिया, जर्म्स, वायरसेस, ETC। इन सब चीज़ों को हम अपनी आंख से नहीं देख सकते, तो फिर क्या करें, तो उसके लिए हम इस्तेमाल करते हैं एक compound microscope, जो कि आप अपनी लैब में देखी भी होगी आप लोगों ने। आ, देखो इस किस्म की होती है कुछ compound microscope. और अगर बेसिक कंस्ट्रक्शन की बात करें ना, बाकी सारे पार्ट्स में इतना हम लोग इंटरेस्टेड नहीं है Physics वाले, हम लोग जो है वो इंटरेस्टेड हैं इस मामले में कि लेंस और ऑप्टिक्स को समझ पाएँ। तो याद रखो ये कंसिस्ट करता है दो कन्वर्जिंग लेंसेज पे। कन्वर्जिंग लेंसेज किसे कहते हैं? कॉन्वेक्स लेंस को। तो दो कॉन्वेक्स लेंसेज होते हैं, एक कॉन्वेक्स लेंस को कहते हैं ऑब्जेक्टिव और एक कॉन्वेक्स लेंस को कहते हैं आई पीस। वो जो ऑब्जेक्ट के करीब है, जो कि इस तरफ होता है, उसे कहते हैं ऑब्जेक्टिव, और जो जहाँ से हम लोग देखते हैं, जो हमारे आँख के करीब होता है, उसे कहा जाता है आई पीस। नाम से ही जाहिर है, ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्ट की तरफ वाला और आई पीस का मतलब हो जाएगा आँख के करीब वाला। ऑब्जेक्टिव को अगर डिफाइन करें तो ये वो लेंस है जो कि होता है in front of the object, उसे हम ऑब्जेक्टिव कहते हैं, पहली बात। दूसरी बात यह कि उसकी फोकल लेंथ बहुत ही छोटी ली जाती है। ऑब्जेक्टिव की फोकल लेंथ स्मॉल है, इस बात को आपने जहन में रखना है। ऑब्जेक्टिव फॉर्म करता है एक रियल इमेज, इन्वर्टेड इमेज और मैग्नीफाइड इमेज, ठीक है ना, उस ऑब्जेक्ट के जो कि ऑब्जेक्ट रखा जाता है beyond the focus of the objective, objective के बाद। वो मैं भी वर्किंग में भी आपको बताऊंगा, ray diagram में भी समझाऊंगा। मेन बात आप दो याद रखिए, ऑब्जेक्टिव होता है ऑब्जेक्ट के करीब, और उसकी फोकल लेंथ होती है कम, वर्किंग के लिए इतना ज़रूरी है। और दूसरा लेंस जो है वो है आई पीस। आई पीस होता है ऑब्जर्वर की आंख के करीब, इसी वजह से उसको आई पीस कहते हैं। इसकी फोकल लेंथ बहुत ज़्यादा होती है as compare to the focal length of objective. और ऐसा समझ लो कि आई पीस बिल्कुल एक मैग्नीफाइंग गिलास, एक सिंपल microscope के तौर पे काम करता है। यानी आई पीस के लिए जो दो बातें आपने याद याद रखनी है वो ये कि ये हमारे आई के करीब होता है, और दूसरी बात ये कि इसकी फोकल लेंथ ज़्यादा होती है as compare to the focal length of objective. ठीक है जी, ये है इसकी कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन के बाद असल चीज़ जो है ना वो हमने समझनी है इसकी ray diagram। तो सबसे पहले हमने बना लिया एक प्रिंसिपल एक्सिस, जहां पर सारे के सारे लेंस हम ray diagram में शो करेंगे। याद रखो पेपर में ray diagram बनानी होती है, उसकी अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। अब हम लेंस बना लेते हैं। फॉर एग्जांपल एक लेंस बना लिया जिसकी फोकल लेंथ बहुत ही कम है। कौन सा लेंस हुआ ये? ये हो गया ऑब्जेक्टिव। ठीक है, फिर एक तरफ बना लिया हमने लेंस जो कि है आई पीस और उसकी फोकल लेंथ ज़्यादा है। आप देख सकते हो दोनों की फोकल लेंथ मैंने अलग अलग बनाई है। ये है एफ ओ, एफ ओ का मतलब फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव जो कि लेंस के दोनों तरफ होती है और छोटी छोटी आपको नज़र आ रही है ना, लेफ्ट पर भी और राइट पर भी। और जो हमारा बड़ा वाला लेंस है जो कि आई पीस है उसकी फोकल लेंथ ज़्यादा है, देख सकते हो दोनों तरफ बहुत ही ज़्यादा बड़ी बड़ी बनाई है। एफ ई का नाम दे दिया दोनों तरफ, एफ ई एफ ई, और ऑब्जेक्टिव की फोकल लेंथ हो जाएगी एफ ओ एफ ओ। ठीक है जी, अब सबसे पहली बात, कोई एक ऑब्जेक्ट बनाना है, आप याद रखना कि जब आप ray diagram बनाओ तो इस ऑब्जेक्ट को छोटा बनाना, इस ऑब्जेक्ट को छोटा इस वजह से बनाना क्योंकि, क्योंकि वजह बताओ क्या वजह हो सकती है? बिकॉज compound microscope से हम देखते ही छोटी चीज़ हैं, तो बड़ा ऑब्जेक्ट बना के करना ही क्या है। और दूसरी बात है कि ray diagram बेहतर बन जाएगी, आ, बिल्कुल प्रॉपर बनेगी अगर आप ये ऑब्जेक्ट छोटा सा बनाएंगे। ठीक है ना, हम यहाँ पर एक छोटा सा ऑब्जेक्ट बनाते हैं और अब प्रॉपर्टीज़ ऑफ रेज इस्तेमाल करेंगे। हमें पता है जो भी रे बिल्कुल सीधी जाती है ऑब्जेक्ट से और लेंस से गुजरती है, तो लेंस से गुजरने के बाद वो पास होती है प्रिंसिपल फोकस से। ये इसके प्रिंसिपल फोकस से पास हो गई। इस तरीके से स्ट्रेट रे जाके आपको नज़र आ जाएगी। दूसरी रे ऑप्टिकल सेंटर से गुजार देते हैं। हमें पता है जो भी रे ऑप्टिकल सेंटर से पास होती है वो अपने रास्ते को चेंज नहीं करती। ये जहाँ पर ये दोनों रेज जाकर मिलेंगी ना, वहाँ पर बन जाएगा इमेज। जहाँ पर भी दोनों रेज मिल रही हैं वहाँ पर एक इमेज फॉर्म हो जाएगा। ठीक है, एक इमेज बना लेते हैं। और यकीनन ये जो इमेज बना है, मैंने कंस्ट्रक्शन में ही बताया था कि ये बनेगा एक रियल और इन्वर्टेड इमेज।
ठीक है ना। पहली रे सीधी गई, वो, अ, फोकस से गुजरी, प्रिंसिपल फोकस से स्ट्रेट चली गई, और जो ऑप्टिकल सेंटर से जाती है रे वो अपने रास्ते को चेंज नहीं करती, और जहाँ पे दोनों रेज मिलती हैं वहाँ पर हमने एक इमेज बना लिया। ये एक रियल और इन्वर्टेड इमेज बन गया है उस छोटे से ऑब्जेक्ट का, पर ये अभी भी उतना मैग्नीफाइड नहीं है जितना इसे होना चाहिए। तो अब समझने वाली बात यह है कि ये ऑब्जेक्टिव का इमेज है, पर इस बड़े वाले लेंस के लिए, आई पीस के लिए ये ऑब्जेक्ट की तरह से काम करेगा। ये वाला जो एरो नज़र आ रहा है ये ऑब्जेक्टिव का तो इमेज है, पर क्योंकि ये हमारे आई पीस की फोकल लेंथ के अंदर आ गया है तो ये काम करेगा एज ऑब्जेक्ट। आई पीस के लिए ये ऑब्जेक्ट की तरह से काम करेगा। तो बिल्कुल वैसे ही हम क्या करेंगे, पहले इससे एक सीधी रे निकालेंगे और जो भी रे पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस जाती है वो पास होती है प्रिंसिपल फोकस से, ये पास हो जाएगी प्रिंसिपल फोकस से। और दूसरी रे अगर हम बनाएंगे तो वो रे ऑप्टिकल सेंटर से गुजारते हैं, और हमें पता है जो भी रे ऑप्टिकल सेंटर से पास होती है वो अपना रास्ता चेंज नहीं करती। अब क्लियरली नज़र आ रहा है कि जो दोनों रेज हैं ये आगे जाके मिलेंगी तो नहीं। तो ऐसी सूरत में हम क्या करते हैं, जब रेज नहीं मिल रही होती उन्हें हम वर्चुअल बैक साइड पे बनाते हैं। इसी सीन में इन रेज को हम पीछे की तरफ बनाएंगे और देखेंगे कहाँ जाके मिलती हैं। तो इसी डायरेक्शन में जब इन रेज को मिलाया तो ये एक पॉइंट पर जाकर मिल गई यहाँ पर कहीं पर, और जहाँ पर भी जाके मिल रही हैं वहाँ पर आ जाएगा हमारा फाइनल इमेज। ये आ गया एक मैग्नीफाइड इमेज। तो आप देख सकते हो कि अच्छा खासा मैग्नीफाइड है। एक्चुअल ऑब्जेक्ट ये था, ठीक है, और जो हम यहाँ से देख रहे होंगे, यहाँ से हम देखेंगे ना इसको, ये हम यहाँ से इसको ऑब्जर्व कर रहे हैं, ठीक है ना, हम तो यहाँ से इसको ऑब्जर्व कर रहे हैं, ये, ये आ गए। तो हमें जो है इमेज नज़र आएगा वो इतना बड़ा सा नज़र आएगा। ये हमें उसका फाइनल इमेज नज़र आया, और फाइनल इमेज जो नज़र आ रहा है वो कैसा नज़र आ रहा है, ये जाके इन्वर्टेड है तो ये इन्वर्टेड, लेकिन अच्छा खासा मैग्नीफाइड है। असल काम ये था कि हमें छोटे ऑब्जेक्ट को बहुत बड़ा करके देखना था, तो हमें एक मैग्नीफाइड फाइनल इमेज मिलेगा with the help of compound microscope. ठीक है जी, तो पहले कंस्ट्रक्शन याद करी, कंस्ट्रक्शन समझी, उसके बाद ray diagram को बनाया, और ray diagram बनाने के बाद बता भी देते हैं वर्किंग हुई कैसे। ऑब्जेक्टिव को हमने ऐसे एडजस्ट करा कि जो ऑब्जेक्ट है वो बहुत ही क्लोज आ जाए उसके फोकस के, ठीक है ना। देखो इधर हमने जो ऑब्जेक्ट रखा था उसको काफ़ी फोकस के करीब रखा था, और फिर क्या करा, उसका एक रियल और इन्वर्टेड मैग्नीफाइड इमेज बना था दरमियान में, ऑब्जेक्ट का दरमियान में बना था, अ, टू एफ के on the right hand side, two F के बाद, ठीक है ना। ये जो है तकरीबन समझ लो टू एफ के बाद बना, ये एफ है, इसका डबल हो जाएगा तो उसके काफ़ी बाद बनेगा। ये आ गया एक रियल और इन्वर्टेड इमेज, ठीक है जी। और फिर हमने क्या करा, आई पीस को ऐसे एडजस्ट करा कि उसका वर्चुअल इमेज बन जाए at the least distance of distinct vision पे, यानी कि तकरीबन 25 सेंटीमीटर के फासले पर वो फाइनल इमेज बन जाए। तो फाइनल इमेज आपको नज़र आया कि वो बहुत ही ज़्यादा हाईली मैग्नीफाइड था, और हम यही चाहते थे कि एक इमेज मिले हमें जो कि हाईली मैग्नीफाइड हो जाए।
ठीक है जी, तो फाइनली एक फार्मूला हमें मिलता है और ये फार्मूला होता है फॉर मैग्नीफिकेशन। अगर मैं मालूम करना चाहता हूँ कि हमारी जो compound microscope है उसकी मैग्नीफिकेशन कितनी है, तो वो कुछ फैक्टर्स पे डिपेंड करती है। सबसे पहले नज़र आ रहा है एल। एल का क्या मतलब है? एल का मतलब है लेंथ ऑफ microscope, microscope की टोटल लेंथ कितनी है। ठीक है, एफ ओ क्या है? एफ ओ बता चुका हूँ पहले भी, ये है फोकल लेंथ, किस चीज़ की? फोकल लेंथ ऑफ ऑब्जेक्टिव, ये ऑब्जेक्टिव की फोकल लेंथ है। फिर क्या आ गया? फिर आ गया डी। डी मैंने बता दिया क्या होता है, least distance of distant vision, जो कि 25 होता है। और एफ ई, एफ ई आप जानते हैं फोकल लेंथ होगी किस चीज़ की? Focal length of eye piece, जो कि एक्चुअली ज़्यादा ही होती है। ठीक है ना, तो इस फार्मूले की मदद से हम मैग्नीफिकेशन मालूम कर सकते हैं कि कोई भी जो compound microscope है वो हमें कितना ज़्यादा मैग्नीफाइड इमेज दिखा देती है। ठीक है ना, तो इस फार्मूले से मालूम कर सकते हैं। अब फाइनली यूज़ वैसे तो मैं बता चुका हूँ, लेकिन फिर भी आपको मालूम होना चाहिए कि अगर मैं माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के वर्ल्ड को एक्सप्लोर करना चाहता हूँ तो हम microscope को इस्तेमाल करते हैं, जिनकी बहुत ही हाई मैग्नीफाइंग पावर होती है, रेजोल्यूशन पावर होती है। जो इन्वेंशन हुई है microscope की, उसी की मदद से हमने सेल देखना शुरू करे और दूसरे स्मॉल स्ट्रक्चर्स को देखना शुरू करा जो कभी भी हम आंख से नहीं देख सकते थे। तो microscope बेसिकली हमें डायरेक्ट व्यू देते हैं एक्सट्रीमली टाइनी ऑब्जेक्ट्स का। जैसे फॉर एग्जांपल हम देख सकते हैं यहाँ पर ये जो है आपको नज़र आ रहा है, ये अमीबा नज़र आ रहा है, ये अमीबा है, ठीक है, ये अमीबा का सिंबल है। ठीक है, ये यहाँ पर आ गया है एलजी का। ठीक है, हम एलजी को इस तरीके से देख सकते हैं। फिर यहाँ पर कोई एनिमल सेल आपको नज़र आ रहा है, एनिमल सेल का फिगर देख सकते हैं, और जनरली एटम को भी हम देख सकते हैं with the help of microscope. ठीक है जी, तो आज का हमारा लेक्चर compound microscope की तमाम बातों के बारे में था। I hope मैंने जितना समझाया समझ में आया होगा। और भी कुछ जानना है तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, इंशाल्लाह मैं बताने की कोशिश करूँगा। That's all for this lecture. अल्लाह हाफिज़।